Good morning all of you. I hope so you all are fit and fine. So आज हम लोग डिस्कस करेंगे what should be the correct order of giving actuarial exams. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि अगर आप सही तरीके से सही exams देते हो तो आप अपना Actuary बनने का जो टाइम है, माने जो टाइम लगता है जनरली, आप उसको काफी छोटा कर सकते हो। ठीक है, तो स्टार्टिंग सबसे पहला एग्जाम कौन सा देना चाहिए? You can either appear for CS1 actuarial statistics or you can appear for CM1 as your first exam. दोनों एग्जाम लाइक स्टूडेंट्स फेवरेट माने जाते हैं एंड ऑलमोस्ट रेशियो 50-50 है कि यार आ, एक स्टूडेंट CS1 देता है या फिर वो CM1 देता है, मतलब like the ratio is almost 50%। Like अगर 100 बच्चे एग्जाम देते हैं तो CM1 देने वाले 50 है और CS1 देने वाले 50 है। तो ये आपको सेलेक्ट करना है कि आपको एक्चुरियल मैथमेटिक्स का एग्जाम देना है या फिर आपको एक्चुरियल स्टैटिस्टिक्स का एग्जाम देना है। ओके, जैसे IFoA से अगर आप देते हो तो ये दोनों पेपर को आप एज अ नॉन मेंबर दे सकते हो, इनमें से कोई भी एक। और अगर आप IAI से एग्जाम देना चाहते हैं तो आपको actuarial common entrance test clear करना पड़ेगा और उसके बाद में ही आप अपना फ़र्स्ट एग्जाम दे सकते हो। तो अगर आपको स्टैटिस्टिक्स लगता है आपको अपना करियर स्टैटिस्टिक्स से स्टार्ट करना चाहिए तो आप CS1 दो, और अगर आपको लगता नहीं आपको बैंकिंग एंड इंश्योरेंस में से अपना स्टार्ट करना है लाइक पेपर्स देना, तो आप CM1 दे सकते हो। ओके, नाउ बहुत सारा एक कॉमन मिसकंसेप्शन है, बहुत सारे मिसकंसेप्शन है। सबसे पहला मिसकंसेप्शन ये है कि सर CM1 तो बहुत ज्यादा लेंदी है और CS1 तो छोटा है तो हम लोग CS1 देंगे। गलत, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर मैं आपको ये बोलूं कि आपको कोई एग्जाम के लिए तीन घंटे पढ़ने हैं और कोई एग्जाम के लिए साढ़े तीन घंटे पढ़ने हैं तो ज्यादा फर्क नहीं है। तो पॉइंट इज कि आप ये देखो कि आपको कौन सा ज्यादा इंटरेस्ट आता है, कौन से सब्जेक्ट में आपको ज्यादा इंटरेस्ट आ रहा है। आप लाइक थोड़े स्टार्टिंग के लेक्चर्स देख सकते हो, like there are lots of lectures available in YouTube and you can get to know more about the content. तो अगर आपको लगता है नहीं यार मेरे को तो CM1 से स्टार्ट करना चाहिए, go for it. Okay, so almost like मेरे हिसाब से ऑलमोस्ट दोनों में सब किसी से भी स्टार्ट करिए, वैसा कोई बात नहीं है कि CS1 में आर है तो बहुत ज्यादा स्केरिंग है, CM1 में Excel है तो इजी है, वैसा कोई बात नहीं है। ठीक है, तो if you are looking to give a kick start to your career तो CM1 would be the best paper अगर आपके पास में टाइम अच्छा है। लाइक फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास में पांच महीने का टाइम है, definitely go for CM1 as your first paper. और अगर आपको लगता है नहीं यार आ, तीन महीने का टाइम है या फिर साढ़े तीन महीने का टाइम है, तो आप CS1 को अपना फर्स्ट पेपर सेलेक्ट कर सकते हो। ओके, अगर मान लो आप CS1 से स्टार्ट करते हो अपने करियर को, तो नेक्स्ट पेपर ऑब्वियसली आपका CM1 रहना चाहिए। ठीक है, और अगर आप CM1 से स्टार्ट करते हो अपने करियर को तो आपका नेक्स्ट पेपर CS1 रहना चाहिए। अब यहां पर क्या आता है, कुछ कुछ बच्चे ट्राई करते हैं इस ऑर्डर को हल्का सा ब्रेक करने का। लाइक like, अगर मान लो आपने CS1 दिया है तो उनका माइंडसेट क्या रहता है, CS1 actuarial statistics है, इसके बाद हम CS2 दे देंगे, उसमें भी आर है तो एक संग मेरा पूरा आर का कोटा खत्म हो जाएगा। ऐसा मत करिएगा।
ऐसा मत करिएगा। देखिए करने को आप कैसे भी ऑर्डर में एग्जाम दे सकते हो, but the best order is अगर आप CM1 अपना फर्स्ट पेपर दे रहे हो तो उसके साथ माने जो नेक्स्ट एग्जाम आपका होना चाहिए वो होना चाहिए CS1, और अगर आप, अ, CS1 से स्टार्ट कर रहे हो तो नेक्स्ट एग्जाम आपका CM1 होना चाहिए। मतलब ये दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं, ये दोनों को पिलर्स माना जाता है, बेसिक पिलर्स हैं जिनमें एकदम एकदम अच्छे से पढ़िएगा, मतलब पूरा पूरा दिन पढ़िएगा, क्योंकि अगर आपका ये पिलर जितना ही स्ट्रांग बनेगा आगे आप सारे पेपर्स में आपको उतना डिफिकल्टी नहीं होगा, ठीक है। तो ये एकदम कोर है, ठीक है, और इसको एकदम अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। एंड एक और बात, अगर आप मान लीजिए CM1 में अपना Excel में बहुत एक अच्छा हाथ जमा लेते हैं, like if you are doing in, uh, CM1 really nicely the B part, तो आपको CM2 के Excel में हल्का सा ईज होता है बिकॉज आपका हाथ बैठा हुआ रहता है। और अगर आप CS1 के आर में बहुत अच्छा कर लेते हैं तो आपको CS2 के आर में हल्का सा मतलब थोड़ा, uh, कम एफर्ट देना पड़ता है, क्योंकि आपका एक बार बेस स्ट्रांग हो जाता है ना, फिर आपको नई नई चीजें सीखने में उतनी टाइम नहीं लगती है। Okay, so, uh, the conclusion is if you are going for CM1, make sure that you are having a good time span, like around 4.5 to 5 months of minimum time is required to prepare for CM1, and there is no problem in giving either CS1 as your first exam or CM1 as your first exam. It totally depends on you. Like if you take my call, then अगर आपके पास में 5 महीना या फिर उससे ज्यादा टाइम है, then definitely go for CM1. Okay. और अगर आपको लगता है नहीं मेरे पास 3 महीना, 3.5 महीने का टाइम है, तो आप CS1 के लिए जाओ. ओके. और अगर आप CS1 फ़र्स्ट एग्जाम देते हो, then go for CM1 as your second exam. तो आपका फ़र्स्ट एग्जाम क्या बना, CS1 या फिर CM1, और आपका सेकंड एग्जाम वाइस वर्सा। तो आपके जो पहले दो एग्जाम होने चाहिए वो होने चाहिए CS1 and CM1। Okay. Now बहुत सारे स्टूडेंट्स का रहता है कि वो लोग 7 महीना पहले से पढ़ना स्टार्ट करते हैं अगर आप फ़र्स्ट एग्जाम देने जा रहे हो तो, या फिर 8 महीने का टाइम रहता है, या फिर 6 मंथ्स का, या फिर 5.5 ऐसा कुछ मंथ्स का आपके पास में टाइम है। Like, uh, this video is being recorded on 4th of September, तो let's suppose you are planning for your April और फॉर योर मार्च अटेम्प्ट, तो अभी आपके पास में बहुत ज्यादा टाइम है। तो अगर मान लो आपको ऐसा लगता है कि नहीं यार मेरे को तो 2 पेपर देना चाहिए, तो आप क्या कर सकते हो, आप इसके संग में एक सीबी का पेपर को मिक्स कर सकते हो। और अगर आप CS1 या फिर CM1 का एग्जाम दे रहे हो, ठीक है, it's either your first exam और योर सेकंड एग्जाम, तो आप या तो CB1 का एग्जाम दे सकते हो या फिर आप CB2 का एग्जाम दे सकते हो। क्यों ऐसा? क्योंकि सीबी पेपर्स में जनरली एफर्ट थोड़ा कम रिक्वायर्ड होता है compare to your main exams like CS1, CS2, CM1, CM2। तो अगर मान लो आप मिक्सअप करना ही चाहते हो तो एक चीज का हमेशा ध्यान में रखना, एग्जाम का डेट, मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि एग्जाम एकदम सटके हो जाए। These institutes like IAI and IFoA, are very professional institutes. मतलब इन लोग का जो एग्जाम डेट्स है वो ऑलरेडी डिक्लेयर्ड है। लाइक अगर आप आईआई के वेबसाइट में जाओगे तो उनका लाइक मार्च 2022 का एग्जाम का जो पूरा शेड्यूल है that is already uploaded, and IFoA के वेबसाइट में भी it is already uploaded for the April 2022 exam. So you can plan your exams very nicely. जैसे मैं जनरली क्या रिकमेंड करूंगा, अगर आप मान लो CS1 का एग्जाम दे रहे हो और अगर आपके पास में पांच साढ़े पांच महीने का टाइम है तो take up CB1, take up CB1, क्योंकि CS1 और CB1 में हल्का गैप रहता है एंड CM1 और CB1 में भी हल्का गैप रहता है। IFoA का तो exam structure मोटा मोटी मेरे को याद सा हो गया है। सबसे पहले वो लोग स्टार्ट करेंगे CM1 से, फिर आपका CB2 का एग्जाम रहता है, फिर आपका CS1 रहता है, फिर उसके बाद में आपका CS2 रहेगा, फिर आपका CB1 रहता है और फिर आपका एकदम लास्ट में जाके CM2 रहता है। ये जनरल रहता है, इसमें हल्के फुल्के चेंजेस हो सकते हैं। अब है, हो सकता है कोई टर्म में वो लोग CB2, CB2 का जो एग्जाम रहता है IFoA में वो जनरली आपका CM1 और CS1 के बीच में रहता है, एंड जो CB1 का एग्जाम रहता है वो आपका CS2 और CM2 के बीच में रहता है। तो ये जनरल exam structure हुआ। II का आपको चेक करना पड़ेगा कि कैसा क्या है, बट अगर आप दो एग्जाम प्लान कर रहे हो एक अटेम्प्ट में तो हमेशा एक चीज का ध्यान रखना कि दो एग्जाम के बीच में प्रॉपर गैप होना चाहिए, and by proper gap I mean a minimum gap of 3 to 4 days. तो क्या होता है, आपको रिवीजन में बहुत हेल्प होता है, रिवीजन में बहुत हेल्प होता है। जनरली, जनरली CM1 हल्का लेंदी पेपर है, बहुत प्रैक्टिस करना पड़ता है इसमें, मैं आपको सच बात बता रहा हूं। तो अगर मान लो आप CS1 से स्टार्ट करते हो ना, तो take up CB1 also. दिन में मान लो अगर आप 2 घंटा भी एक्स्ट्रा पढ़ लेते हो या फिर 1.5 घंटा भी एक्स्ट्रा पढ़ लेते हो for a span of let's suppose 3 months और 4 मंथ्स, तो आपका एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन बैठता है CS1 और CB1। और अगर मान लो आप II से एग्जाम दे रहे हो तो आप देखो कि दोनों में से कौन सा सीबी पेपर ऐसा है जो CS1 या फिर CM1 से थोड़ा दूर है, take up that paper. CB2 आपका इको हो गया, CB1 आपका बिजनेस फाइनेंस हो गया, ठीक है। अगर आप स्ट्रक्चर देखेंगे ना तो CB1 2 3, CP2 CP3, ये 5 ऐसे पेपर्स हैं जो कम एफर्ट में क्लियर किए जा सकते हैं, ठीक है, compare to your tougher papers like CM12, CS12, CP1, SP and SA papers. तो क्यों ना इनको इनके साथ दिया जाए। अगर आप 5 पेपर्स का टाइम बचाते हैं, you are saving 2.5 years, रफली you are saving 2.5 years of time, ठीक है। तो this is what the smart work is all about. So let's say suppose अगर अभी आप प्लान कर रहे हो, अगर आप अभी सितंबर का मंथ में आप लोग का जो भी exams ओवर होने वाला है, तो अगर आप मान लो अभी प्लान कर रहे हो कि मेरे को नेक्स्ट अटेम्प्ट में क्या देना चाहिए, and if CS1 is in your mind, तो take up any small CB paper also.
ठीक है, संग संग दोनों के लिए पढ़िए and balancing is very important, दोनों को एकदम एंड तक पढ़ना है, छोड़ना नहीं है। एंड ठीक है, यही वाले चीज को मैं यहां पर भी आप लोग को आ, मतलब बोलूंगा। फॉर एग्जाम्पल आपको लगता है नहीं यार मैंने तो अभी CB1 मेरा फ़र्स्ट एग्जाम है, मेरे को तो CM1 एकदम अच्छे से देना है, मेरा फ़र्स्ट एग्जाम है, मेरे को तो CM1 एकदम अच्छे से देना है, ठीक है कोई बात नहीं, फ़र्स्ट एग्जाम में आप एक ही एग्जाम दीजिए, इतने अच्छे से पढ़िए कि आपको एग्जाम देते टाइम पता हो कि नहीं आपका हो जाएगा, ठीक है। अगर मान लीजिए आपने CM1 अपना फ़र्स्ट एग्जाम दे दिया और आपका नेक्स्ट एग्जाम CS1 गिर रहा है, तो आप CS1 के संग में CB1 को लीजिए या फिर CB2 जिसमें गैप ज्यादा हो। मैं फिर से ये बात बोल रहा हूं, जिसमें गैप ज्यादा हो। मैंने आपको IFoA का जनरल स्ट्रक्चर बताया जो मेरे को मोटा मोटी याद है, आप वो लोग के एग्जाम डेट जाके चेक कर सकते हो, हो सकता है इसमें हल्का चेंजेस हो। सबसे पहले CM1 से स्टार्ट होता है, बीच में आपका पड़ता है CB2, फिर CS1, फिर CS2 और फिर CB1 and then last में पड़ता है आपका CM2, ठीक है, ओके। तो ये वाला मैंने आपको बताया। अगर नहीं आपको लगता है नहीं यार शुरू में तो मैं एक एक पेपर ही दूंगा, मेरे को अच्छा से पढ़ना है, एकदम पूरा डेप्थ में चाहिए सब कुछ, तो कोई बात नहीं, आपने मान लो फर्स्ट और सेकंड एग्जाम अपना दिया है CM1 and CS1, okay, but please don't break the chain. CS1 के बाद में CS2, uh, ऐसा हो सकता है कि बहुत ज्यादा आपके लिए स्टैटिस्टिक्स हो जाए, तो what I will recommend is पहला एक साल में try to clear CB1, CS1 and CM1 और CS1, CM1 and one small CB paper first year में, ठीक है। उसके बाद में आपका जो थर्ड एग्जाम होगा that will be definitely CS2, okay, risk modelling and survival analysis, and and the biggest road block जो आपके लिए बन सकता है आपके पूरे एक्चुअरियल जर्नी में वो है CS2। नए नए टाइप के questions, R programming, new topics सब है इसमें, पूरे दुनिया का मजा है इस पेपर में CS2 में, ओके। सो द थर्ड, मैं मैं जनरली रेकमेंड नहीं करूंगा कि CS2 के साथ में आप और कुछ भी दो, ठीक है, क्योंकि इस पेपर को पूरा एकदम अच्छे से पढ़िएगा ताकि आपको ये पेपर को दोबारा ना पढ़ना पड़े, ठीक है, and I am being very honest. तो 3rd exam CS2, उसके साथ में और कुछ भी मत दीजिए, CS2, CS2 and CS2, okay. जो आपका 4th एग्जाम होगा that will be CM2 and अगर मान लीजिए आपने यहां पर एक सीबी दे रखा है तो जो आपका बैलेंस सीबी बच रखा है CB12 में जो बैलेंस है, बैलेंस सीबी मतलब 1 2, ओके। तो बेसिकली अगर आप ये वाला स्ट्रक्चर फॉलो करते हो तो आपके पहले दो साल में आपके सिक्स पेपर्स तो देखिए क्लियर हो सकते हैं, प्रोवाइडेड आपका सारा फर्स्ट अटेम्प्ट में हो, ठीक है। अब इसमें हो सकता है आपको एक पेपर में ना निकलो, ठीक है। तो जैसे मान लो जब तक रिजल्ट आता है तब तक आप मोस्टली ये ट्रेंड है कि आप लोग एक नया पेपर का कोचिंग स्टार्ट करते हो, तो मैं हमेशा एक चीज रिकमेंड करूंगा, आप पहले ये देखो, ठीक है। बहुत सारे लोग रिजिड होते हैं, वो लोग ये बोलते हैं नहीं यार मेरा तो वो एग्जाम दिया हुआ है अभी हम उसी को पढ़ के देगा। ऐसा कोई बात नहीं है, जब तक आपका रिजल्ट आता है करीब करीब ढाई महीने निकल जाते हैं एंड आपने लाइक ऑलमोस्ट आप ये चीज देखो ना कि आप उसमें कितना कर चुके हो जो आप नया पेपर का कोचिंग ले रहे हो। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको समझाता हूं, अगर मान लो आपने 3rd exam CS2 दिया, रिजल्ट में आपका नेगेटिव आता, आप फेल हो जाते हो CS2, एंड आप CM2 को ऑलमोस्ट अराउंड 70% तक कवर कर लेते हो। तो ये चीज देखो कि आपका फ्लो किसमें अच्छा बैठ रहा है। अगर आपको लग रहा है कि नहीं यार मेरे पास 3 महीना और है और अगर मैं CM2 निकाल सकता हूं तो गो फॉर इट। वैसा कुछ नहीं कि CS2 का एग्जाम दे दिया तो उसको पहले क्लियर करना ही है, वैसा कोई बात नहीं है, ठीक है। You have the knowledge, you can give it after CM2। अगर आपका CM2 में बहुत अच्छा फ्लो बैठता है तो आप CM2 को पहले दे दो ना, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बट ऐसे रिजिड मत होना कभी भी, नहीं यार मेरा तो वो नहीं हुआ है तो हम तो उसको क्लियर करके ही रहेगा। जनरली क्या होता है, इसमें 2 से 3 अटेम्प्ट निकल जाते हैं। मतलब क्या होता है, you come into the cycle of, uh, giving exams and failing, giving exams and failing, ठीक है। मैंने खुद ने ये साइकिल फेस किया है, ठीक है। तो it's not that good, okay, क्योंकि क्या होता है जनरली जब तक रिजल्ट्स आते हैं half of the time is gone, and then जब तक आप पढ़ने बैठोगे, फ्लो में आओगे, एक महीना और चला गया, एंड देन यू फील कि आपको सब कुछ आता है लेकिन आपको उतना अच्छे से आता नहीं है वो सब्जेक्ट, क्योंकि आप फेल हुए हो उसमें, ठीक है। Are you getting it? अगर if, if 60 is passing mark and you are getting somewhat around 50 और 45, then you need a lot of effort to, uh, pass in that examination. First you need to get, uh, first you, uh, need to get your concepts correct. Okay, you need to give a lot of mocks, you need to practice a lot. Okay, you need to practice R or Excel, whatever it is. Okay, तो पहले आप देखिए कि आपका फ्लो कैसा है, उसके बाद आप डिसाइड कीजिए कि आपको क्या करना है, ठीक है। तो जनरली ये ऑर्डर रहता है। अब इसमें कॉमन सबसे ज्यादा गलतियां क्या देखी जाती है मैं आपको ये भी बता देता हूं। बच्चे लोग क्या करते हैं, फर्स्ट पेपर CM1 दिया, उसके बाद क्वेरीज आती है क्या मैं CM2 दे सकता हूं? The answer is no. CM2 देने के लिए आपको CS1 तो चाहिए ही चाहिए, एंड CS2 के भी कुछ कुछ कॉन्सेप्ट्स है जो CM2 में है। और जनरली ये चीज देखा गया है कि अगर मान लीजिए आप CS2 के बाद में CM2 को करते हो तो आपका होल्ड अच्छा बैठता है, ठीक है। ऐसा कुछ डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है, चीज को समझिएगा, ऐसा कुछ डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है, लेकिन क्या है कि एक होल्ड होता है, तो वो होल्ड सब्जेक्ट में अच्छा बैठता है, आप चीजों को अच्छे से समझ पाते हो अगर आप CS2 के बाद में CM2 को देते हो तो, ठीक है। तो this is the correct order. अब इसमें कोई स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं, वो लोग को लगता है नहीं यार हम तो एक टर्म में एक ही पेपर देगा। तो अगर आप एक टर्म में एक भी दे रहे हो तो भी तो 2 साल में आपके 4 हो गए, ठीक है। अगर आप मान लेते हैं कि आपने सीबी सीरीज को टच भी नहीं किया है, ठीक है, तो आपका जो फिफ्थ अटेम्प्ट जो होना चाहिए वो होना चाहिए CB1 and 2। अब की बार मैं ऑब्लिक नहीं करूंगा, अब की बार मैं प्लस करूंगा, अब की बार मैं प्लस करूंगा CB1 and 2, ठीक है। तो I have given lots of, अब जैसे मान लो बहुत सारे, जनरली एक चीज मैं यहां पर लाल में करना चाहूंगा, एक चीज मैं यहां पर लाल में करना चाहूंगा, इस पेपर के साथ में और कुछ भी मत दीजिएगा, ठीक है। ये क्या है, मैं, मैंने भी आ, कुछ कुछ मेरे स्टूडेंट्स को रिकमेंड किया है कि तुम CS2 के संग दो, बट उनका केसेस काफी डिफरेंट था, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि मान लो आ, आपका CS1 अटक जाए तीन चार नंबर से एंड आपका CS2 में काफी अच्छा फ्लो है, आप बहुत ज्यादा अच्छा मेहनत कर रहे हो, तो वो हो सकता है कि आप CS1 के साथ में CS2 दे दिए। या फिर मान लो कि आपका सीबी एक पेपर दिया हुआ था वो नहीं हुआ, तो आपको उसमें तीन चार नंबर से ही आप फेल हो गए और आप CS2 का तैयारी पूरा कर चुके हो by the time your results come out और ऑलमोस्ट 70-80% तो आपने दे दिया। वो सब केस टू केस डिपेंड करेगा, वो आपका अपना जजमेंट है, आपका अपना कॉल है कि आप कितना पढ़ सकते हो और आप कितना प्रेशर ले सकते हो। बट अगर आप फ्रेश पेपर का बात करोगे तो CS2 को अलग से दो, ठीक है। एंड, एंड जैसे जनरली क्या है, एक और चीज है, मैंने ट्राई करिए, ट्राई करिए कि ये पहला एक साल आपका एक्चुरियल जर्नी में ये तीन को तो आप कर ही ले, ठीक है, ये तीन को तो आप कर ही ले, ठीक है। उसके बाद में आप CS2, अब जैसे बहुत सारे मेरे पास में भी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने मान लो तीन पेपर कर रखा है, CM1, CS1, CB1 या फिर 2, vice versa, and now they are giving CM2। मतलब पॉइंट ये कि देने में वैसा कुछ नहीं कि आप पास हो ही नहीं सकते। Students have even got as high as 85 marks, okay. देने में वैसा कुछ नहीं है, देने में कॉम्बिनेशन बनता ही है, देने में CM1 CM2 भी दिया जाता है, CM1 CS1 भी दिया जाता है, ठीक है, देने में CS1 CS2 भी दिया जाता है। बट एक जो जनरल ऑर्डर का बात है, एक जो जनरल ऑर्डर का बात है वो यही है। तो पहले 2 टू 2.5 इयर्स में you are going to complete your first 6 exams, you are going to complete your first 6 exams, okay. Now इसके बाद में अब आप क्या कर सकते हो, generally whenever you are in your third year, okay, if you are in your third year and uh, companies usually start uh, coming to your college by October, October whenever, uh, when you are in your fifth semester, okay, तो वो टाइम को थोड़ा खाली रखिए, फिफ्थ सेमेस्टर हल्का लाइट रखिएगा, ठीक है। सितंबर में आपका एग्जाम मोस्टली एंड हो जाएगा, उसके बाद का जो पीरियड है, उसके बाद का जो 6 मंथ्स है, उसमें हल्का लाइट रखिएगा, ठीक है। सीबी पेपर दे दिया अलग बात है, कोई पेपर के लिए बहुत टाइम से पढ़ रहे हैं अलग बात है, या फिर मान लो CM2 नहीं हुआ है, दे रहे अच्छा बात है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, बट वो जो टाइम पीरियड है उसमें पूरा Interview preparation ये सब अच्छे से करिए। This is very specific to your third year students, okay. जो थर्ड ईयर में है मैंने पेपर्स तो जो ऑर्डर मैंने बता दिया वो तो बता ही दिया, बट अगर मान लो कोई स्टूडेंट है जो सेकेंड ईयर से स्टार्ट करता है, जैसे मैंने खुद ने सेकेंड ईयर से स्टार्ट किया था, कोई है जो थर्ड ईयर से स्टार्ट करना चाहता है तो कोई दिक्कत नहीं है, जो ऑर्डर मैंने बताया उसको फॉलो करिए, कोई दिक्कत नहीं है, बट ये वाला तो आपको अच्छे से करना ही पड़ेगा। Interview preparation and try to get placed into college college placement companies, जो लोग एक्चुरियल स्पेसिफिक है, एंड उस समय बहुत सारी ओपनिंग्स भी आती है बड़ी बड़ी कंपनीज में, तो वो वाला टाइम पीरियड को एकदम अच्छे से Interview preparation करके, and you should also keep revising all this content. जो पहला सिक्स पेपर्स का जो कंटेंट है उसको आपको अच्छे से रिवाइज भी करना चाहिए, क्योंकि इंटरव्यू में वो लोग कुछ भी पूछ सकते हैं। ऐसा नहीं कि आपने अगर अपना लास्ट एग्जाम CM2 दिया है तो वो लोग आपको बोलेंगे कि नहीं आ, आ, खाली CM2 से ही पूछेंगे, CM1 तो आपने बहुत पहले दिया था, तो उसमें कोई, आपको पूरा चीज अच्छे से याद होना चाहिए इंटरव्यू में। ओके, तो ये चीज है। उसके बाद में व्हेन यू गेट प्लेस्ड, मैंने पहला सिक्स मैंने आपको समझा दिया। अब मान लीजिए आप प्लेस्ड हो एक बहुत अच्छे इंश्योरेंस कंपनी में, बी इट लाइफ इंश्योरेंस और जनरल इंश्योरेंस, फिर बैंकिंग कंपनी में, जो भी वगैरह वगैरह, तो आप क्या कर सकते हो अब, अब आता है आपका practical papers and your SP papers. तो there are two papers, CP2 and 3, and there are two SP papers, जो आपका स्पेशलिस्ट प्रिंसिपल्स पेपर हुए, ठीक है। तो मेरी एक स्टूडेंट है, मैं उनका नाम नहीं लूंगा, उन्होंने बहुत अच्छा एक कॉम्बिनेशन बैठाया। बोली सर मैंने एक एसपी दिया और एक सीपी पेपर दिया, समझना है मतलब। अब वो आपको देखना पड़ेगा अगेन क्या होता है, चीज को समझिए। इसमें क्या है कि अगर आप मतलब सीपी टू या फिर सीपी थ्री के साथ में एक एक एसपी देते जाएंगे ना, तो आपका वो टाइम बचेगा। CP2 is your modelling practice, CP3 is your communication practice. और दो एसपी ऑब्वियस सब आते हैं, एनी टू है, एनी टू है, तो एनी टू एसपी वो आप अपने डोमेन का ही पेपर दोगे, ठीक है। तो इसके बाद में जब आप जॉब में जाते हो तो ट्राई कि एक एसपी और एक सीपी, अब वो आप गैप देखिए कि किसमें आपको गैप ज्यादा मिल रहा है, ठीक है। आप गैप देखो कि अगर CP2 और आपको फॉर एग्जांपल SP5 देना है, या फिर आपको SP2 देना है, या फिर आपको SP1 देना है, ठीक है, तो देखो कि गैप किसमें ज्यादा है, तो उसके हिसाब से आप उसको अरेंज करो, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको तो ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको कौन सा दो एसपी देना है, ठीक है। तो जनरली दो एसपी के साथ में दो ये सीपी आप मैनेज करने का ट्राई करो, ठीक है। ये इसका जो हिम्मत है ना, ये वाला चीज करने का जो हिम्मत है, ये पता है कहां से आता है? यहां से आता है, यहां से आता है। इसकी शुरुआत यहां से होती है। जब आप CS1 के साथ में CB1 देने का हिम्मत रखते हो ना, and you get that capability कि यार मैं दो पेपर को बैलेंस कर सकता हूं, तब जाके ही आप यहां पर कर पाओगे वो चीज।
ठीक है। अब मान लो जब आप जॉब में जा रहे हो तो जनरली मैंने ये चीज देखा है कि, अ, CP1 जो है, CP1 जो है, CP1 का बहुत वॉल्यूमिनस कंटेंट है। I just gave my exam, uh, last attempt and I fall short of just 1 mark. Okay, but fail is fail, that is not a problem. But I'm just telling you, I'm just sharing कि content wise अगर आप देखते हो ना तो जो CP1 है इसका content बहुत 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 ज्यादा है compared to the SP papers. ठीक है। Now, uh, बहुत लोग का ये भी रहता है कि सर मेरे को CP1 पहले देना है, definitely you can go for it. तो यहां पर again we see a lot of, uh, mixing up. जैसे बहुत सारे वर्किंग प्रोफेशनल्स ऐसे भी हैं जो SP पहले देना प्रेफर करते हैं एंड बहुत सारे वर्किंग प्रोफेशनल्स ऐसे भी हैं जो CP1 पहले देना प्रेफर करते हैं। तो ये वाला एडिशन मैं आप पे छोड़ता हूं, but just for, uh, knowledge that CP1 का जो कंटेंट है that is quite voluminous, okay, and number of chapters are quite high. And SP में क्या है, SP is your domain, आप उसी में काम कर रहे हो, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कि कुछ लोगों के लिए clearing SP can be quite easier than clearing CP1. Okay, so either CP1, uh, can be your exam after these, uh, 6 exams, or, uh, like CP1 can be your exam after you clear this 2 SP and your CP2 and CP3. But like gen, अगर आप थोड़ा सा और एफर्ट लगाओगे, like for example CP2 modelling practice, अगर आपको लगता है नहीं यार आप 2 घंटा या फिर 1 घंटा सुबह डेली एक्स्ट्रा निकाल सकते हो along with 1 SP paper, तो this combination suits you the best. ये जो 4 पेपर्स का जो कॉम्बिनेशन है, ये जो 4 पेपर्स का जो कॉम्बिनेशन है कि आप एक SP दे रहे हो उसके संग में आप एक CP2 या फिर CP3 दे रहे हो, तो बेसिकली इसको बैलेंसिंग बोलते हैं, ठीक है। और अब अगर मान लो आपका देखा जाए तो आपका पेपर बची क्या रहा है, अगर आप मान लो वो 6 देते हो उसके बाद में आप ये 4 देते हो, हो सकता है कि जैसे मान लो आपने 2 exams दिया, यहां पर मान लो आपने SP 5 दिया और आपने CP2 दिया, और हो सकता है आपका CP2 ना हो, तो आप उसको नेक्स्ट SP के साथ में आप CP2 दे सकते हो। तो अब जैसे मान लो आपने फॉर एग्जांपल मैं आपको एक कॉम्बिनेशन बता रहा हूं, आपने SP 5 दिया है और आपने CP2 दिया है, तो ऐसा हो सकता है मान लीजिए कि आपका रिजल्ट आया ये हो गया और आपका ये नहीं हुआ, ठीक है। तो आप जैसे मान लो आपका जब ये वाला एग्जाम खत्म होगा उसके बाद में आपने नेक्स्ट SP का प्रिपरेशन स्टार्ट करना है, ठीक है, तो आप उसके संग में ये दे सकते हो, ठीक है, आप उसके साथ में ये दे सकते हो, ठीक है। तो बेसिकली ऐसे करने से क्या होगा, आपका टाइम काफी सेव होगा। एंड मतलब we have like tried to, uh, summarise the whole content of CP2, uh, in less than 100 hours and CP3 as well. Like अगर आप दोनों का मिला के देखते हो तो जहां पर हमारा इसका जो है लाइक, uh, ये वाला जो है इसका जो है हमारा CM1 या फिर CS1 का training hours is 200 plus hours, but इसका जो है it is like, uh, uh, less than 100 hours इन दोनों का मिला के। तो बेसिकली पूरा प्रैक्टिकल ओरिएंटेड पेपर है ना। आज जैसे Excel है तो आप जितना करोगे आपका उतना उसमें हाथ पॉलिश होगा। और ये पेपर देने, CP2 पेपर देने के पहले आपने ऑलरेडी CM1 का पेपर दिया होगा, CM2 का पेपर दिया होगा, एंड, uh, लाइक, uh, आपका कंपनी में भी आप Excel में ही काम कर रहे होंगे मोस्ट प्रोबेबली। ओके, तो ये वाला एक है कि आप एक SP और एक, uh, CP ट्राई कर सकते हो, बट डेफिनेटली आप अपने भी कॉम्बिनेशंस बना सकते हो। And yes, this video comment section is open. आपको अगर कोई भी और क्वेरी लगता है तो आप लाइक कमेंट सेक्शन में अपना उसको ड्रॉप कर सकते हो, विल डेफिनेटली रिप्लाई, uh, जितना अच्छा कॉम्बिनेशन हो पाए, ठीक है, as per your current situation. तो ये एक हो गया। उसके बाद में जैसे हो सकता है कि आप CP1 यहां दो, बट CP1 के साथ और कुछ भी मत दीजिएगा। मैंने एक जैसे मैंने CS2 में किया था, एक यहां पर भी मैं करना चाहूंगा कि CP1 के साथ में और कुछ भी नहीं, क्योंकि इसके दो exams होते हैं, इसके दो exams होते हैं, पेपर 1 एंड पेपर 2। तो इसके साथ में और कुछ भी नहीं, इसको अलग से ही देना है। ये अटेंशन चाहता है और इसको अटेंशन देना भी पड़ेगा, ठीक है। तो ये पेपर मतलब इसको काफी अटेंशन चाहिए। You need to solve the whole of revision notes, you need to read the whole of mat, back questions, assignments, everything, ठीक है। तो ये वाला पेपर, आ, इसके साथ और कुछ भी नहीं, बट हाँ SP के साथ में आप एक वो चीज दे सकते हो। And the last paper will obviously be your, uh, SA. Okay, now there is one more, uh, thing that you can do is, let's say suppose you have cleared all these examinations and you are left with one SP and one SA. तो जैसे, uh, again one of my students, like she has given, uh, SP 5 and SA 7, तो दोनों लाइक एक ही डोमेन के हो गए, ठीक है। तो इट वाज लाइक क्वाइट, uh, एक दूसरे को बहुत ज्यादा कॉम्प्लीमेंट कर रहे थे दोनों, तो नो, उसने दोनों साथ में दिया and she has done really well, she has cleared both the examinations एक साथ में। तो like basically you can mix things like this, okay. And अगर मान लो आपका, uh, SP हो गया है, you can appear for, uh, CP2। अगर आपको लगता है कि नहीं यार मेरे को SP के साथ में CP2 CP3 नहीं देना है, तो आप CP2 एंड CP3 को एक अटेम्प्ट में दे सकते हो। बट इसमें एक आपका क्या आएगा कि इन दोनों को एकदम एग्जाम जो होता है जनरली सटके होता है। मैं अगेन IFoA के स्ट्रक्चर का बात कर रहा हूं, और अगर आप II में देख लो, बट, uh, वैसे तो इसमें हार्ड एंड फास्ट आपको कुछ लर्न नहीं करना है, it is just all about practice. तो यहां पर क्या है कि अगर एग्जाम सटके भी है, जैसे मैंने दिया था CP2 एंड CP3, तो आई जस्ट मैनेज, मेरा दोनों हो गया, तो वो चीज है। तो आप इन दोनों को भी एक साथ दे सकते हो, और you can try one SP and one SA। तो वो क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट करता है। जैसे बहुत बार मैंने, मैं SP 5 और SA 7 के लिए प्रिपेयर कर रहा था, तो मतलब बेसिकली व्हाट मैंने देखा है कि कुछ कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो एक दूसरे को बहुत कॉम्प्लीमेंट करते हैं, तो ये चीज आप फॉलो कर सकते हो। तो this is all just a rough idea कि आपको किस ऑर्डर में देने से, अ, रहता है। बट हाँ, ये चीज मैं हमेशा आप लोग को रिकमेंड करूंगा कि try to get into the habit of giving two papers. तो उससे क्या होगा, at least not too difficult papers, एक इजी और एक डिफिकल्ट तो आप मैनेज कर सकते हो। तो उससे क्या होगा, आपका टाइम स्पैन जो है, वो जो पीरियड है जिसमें आप एक्चुअली को पूरा हासिल करोगे, वो क्या है कि काफी कम हो सकता है। And this is just based on facts, okay, like whatever I am seeing amongst my students and my personal experience, Shivangi ma'am's personal experience, okay, so it's just based on facts. And ऐसा हो सकता है कि आपको कुछ कुछ पॉइंट्स लगे नहीं यार ऐसा नहीं मेरे को, तो, तो आपको अपना जजमेंट पहला बात तो फॉलो करना पड़ेगा उस चीज में। आपके लिए जो Best सूटेड है वो तो आप डेफिनेटली फॉलो करोगे, but this is just a guidance कि हाँ ऐसे भी काम हो सकता है। मतलब इसको कंक्लूजन मत ड्रॉ कीजिएगा इसे कि ऐसा ही करना है, बट हाँ this is one of the best as per my knowledge. Okay, and yes, if you have any more uh, suggestions, then you can drop into the comments box, or if you have any questions, you can just drop in the comments box and we'll definitely answer your query. Thank you all of you.